Hello दोस्तों, मैं हूं इंद्रजीत और स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो जैसे कि हम सभी को पता होता है कि कोई भी गाड़ी परफेक्ट नहीं होती, हर किसी गाड़ी में कुछ positives और कुछ negatives होते हैं। तो वैसे ही सिमिलरली टोयोटा के innova hycross में भी कुछ positives हैं और कुछ negatives हैं, जो कि मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले शुरू करते हैं toyota innova hycross के positives से। पॉजिटिव नंबर वन है cabin and boot space. Toyota की लेटेस्ट innova hycross इसके पुराने जनरेशन से लेंथ में और व्हील बेस में काफी बड़ी है, जिसके मदद से आपको इसके कैबिन में काफी बढ़िया स्पेस मिल जाती है तीनों ही रोज में। और तीनों ही रोज में काफी बढ़िया स्पेस मिलने के बाद भी आपको इसके बूट स्पेस में काफी बढ़िया स्पेस मिल जाती है, जिसमें आप बहुत सारा सामान आपका कैरी करके ले जा सकते हो। तो टोयोटा की इस innova hycross में आप काफी कंफर्टेबली लॉन्ग ट्रिप कर सकते हो और बहुत सारा आपका सामान भी साथ में ले जा सकते हो। पॉजिटिव नंबर टू है innova hycross की लुक्स। बहुत सारी गाड़ियां ऐसी होती है जिनकी फ्रंट साइड अच्छी नहीं होती पर साइड प्रोफाइल और रियर प्रोफाइल अच्छी होती है। किसी गाड़ी की रियर प्रोफाइल अच्छी नहीं होती पर फ्रंट और साइड प्रोफाइल अच्छी होती है। पर innova hycross के केस में ऐसी कंडीशन नहीं है। अगर आप इस गाड़ी को फ्रंट से देखो, साइड से देखो या फिर रियर प्रोफाइल से देखो, किसी भी एंगल से आपको इस गाड़ी की लुक्स डिसअपॉइंट नहीं करने वाली। काफी बढ़िया लुक्स टोयोटा ने अपने इनोवा के हाईक्रॉस में दी है। साथ ही साथ इसका interior भी काफी बढ़िया है। interior में भी आपको इस गाड़ी से कोई भी शिकायत नहीं होगी। तो ओवरऑल innova hycross का एक्सटीरियर और interior काफी बढ़िया है। पॉजिटिव नंबर थ्री है innova hycross में मिलने वाले features. New innova hycross में आपको ऐसे Features मिल जाते हैं जो कि अब तक के इनोवा के किसी भी जनरेशन में नहीं मिलते थे, जैसे कि 360 degree camera, panoramic sunroof, power tail gate, 65 car connected features, 10.1 inches big screen, powered ottoman captain seats. ये कुछ बढ़िया कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के Features आपको innova hycross में मिलते हैं। साथ ही साथ काफी बढ़िया सेफ्टी Features भी आपको innova hycross में मिलते हैं, जैसे कि level two ADAS, six air bags, four disc brakes and electronic parking brake. तो ये सभी कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के Features और सेफ्टी के Features आपको फर्स्ट टाइम innova hycross में मिलने वाले हैं, जो कि अब तक किसी भी इनोवा के जनरेशन में नहीं मिलते थे। पॉजिटिव नंबर थ्री है innova hycross में मिलने वाली mileage. innova hycross के हाइब्रिड वर्जन में आपको कंपनी 21.1 किलोमीटर पर लीटर की mileage क्लेम करती है, पर रियल लाइफ में अगर इस गाड़ी ने आपको 16 टू 17 किलोमीटर पर लीटर की mileage भी अगर दे दी तो काफी बढ़िया mileage आपको इस गाड़ी से आपको मिलने वाली है। इस गाड़ी के mileage को अगर हम इनोवा क्रिस्टा के Diesel engine के mileage से कंपेयर करते हैं तो इनोवा क्रिस्टा का Diesel engine हाईवे पर भी आपको 12 से 13 किलोमीटर पर लीटर की mileage ही दे पाता है। पर अगर innova hycross ने आपको 16 टू 17 किलोमीटर पर लीटर का mileage भी अगर दे दिया तो Diesel engine के mileage से काफी अच्छा mileage आपको इसमें मिल जाएगा। पॉजिटिव नंबर फाइव है monocoque platform. New Innova Hycross monocoque platform पे बेस्ड है, जिसके कारण आपको इसको हाई स्पीड चलाते वक्त काफी स्टेबिलिटी मिलेगी और काफी कम बॉडी रोल आपको हाई स्पीड में चलाते वक्त फील होगा। वहीं पे इसके ओल्ड जनरेशन इनोवा क्रिस्टा और इनोवा की अदर जनरेशन में लैडर और फ्रेम प्लेटफॉर्म मिलता था, जो कि हाई स्पीड पे इतनी स्टेबिलिटी नहीं प्रोवाइड कर पाता और उस प्लेटफॉर्म में आपको बॉडी रोल भी देखने को मिलता है, जो कि इस Monocoque platform पे नहीं मिलता। तो ये तो हो गए innova hycross के कुछ positives.
अब बात कर लेते हैं INNOVA HYCROSS में मिलने वाले negatives की। तो निगेटिव नंबर वन है नो Diesel engine option. अभी तक इनोवा की जितने भी जनरेशन हो चुकी है उसमें आपको पेट्रोल और डीजल दोनों ही ऑप्शंस मिल जाते थे, पर इस बार कंपनी ने सिर्फ पेट्रोल इंजन में ही इनोवा को लाया है, जिससे बहुत सारे Diesel engine फैंस डिसअपॉइंट होने वाले हैं, क्योंकि जिन लोगों को एक डीजल कार अच्छी लगती है वो तो इस गाड़ी को नहीं ले पाएंगे, इसलिए ये काफी बड़ा निगेटिव है INNOVA HYCROSS के बारे में। निगेटिव नंबर टू है no wireless charging and tyre pressure monitoring system. आजकल तो कम से कम बजट वाले गाड़ियों में भी आपको wireless charging, tyre pressure monitoring system मिल जाता है, पर न्यू INNOVA HYCROSS में आपको Wireless चार्जिंग और टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम ये दोनों ही फीचर आपको एज अ एक्सेसरी लेने होते हैं, मतलब आपको ये गाड़ी के साथ नहीं मिलते। अगर आपको चाहिए हो तो आपको इन दो Features के लिए एक्स्ट्रा पे करना होगा। तो ये मुझे इस गाड़ी के बारे में काफी बड़ा निगेटिव लगा, क्योंकि आप इस महंगी गाड़ी में इतने सारे बढ़िया बढ़िया Features दे रहे हो, पर जो बेसिक Features है Wireless चार्जिंग और टीपीएमएस, आप उन Features को एज ए एक्सेसरी बेच रहे हो, वो भी इतने महंगे गाड़ी में, जो कि बिल्कुल भी सही डिसीजन नहीं है। Wireless चार्जिंग को एक टाइम के लिए हम साइड में रखते हैं, पर टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम तो एक काफी इंपॉर्टेंट फीचर है, जो कि आजकल बहुत सारी गाड़ियों में आपको इनबिल्ट ही मिल जाता है, पर टोयोटा ने अपने INNOVA HYCROSS में ये नहीं दिया, एज ए एक्सेसरी वो बेच रहे हैं। तो ये काफी बड़ा निगेटिव मुझे INNOVA HYCROSS के बारे में लगता है। तो यही कुछ थे INNOVA HYCROSS के बारे में कुछ positives और कुछ negatives. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.